हलो फ्रेंज वेलकम टू राइजिंग ग्यान चैनल फ्रेंज आज की इस वेडियो में हम बात करेंगे न्यू रेक्रुट्मेंट की बारे में फ्रेंज जो आपकी वेकेंसी निकाली गई है वो आपकी पोस्ट गैजुएट इंस्टिटूट ऑफ मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर चंडिगर की तरफ से निकाली गई है तो फ्रेंज आपकी इसमें कौन सी पोस्ट निकाली गई है इसके फॉर्म कप से स्थार्ट हो रहे है और इसमें आपकी कौन सी इलिजिबिलिटिक कंडिशन मांगी गई है इन्हीं सब के बारे में आज हम डेटेल में इसमें बा पर फ्रेंज से पहले अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन दबाए विडियो को लाइक कीजिए शीयर कीजिए आपको नियो नाटिकिशन मिलती रहे फ्रेंस इसमें जो और्गनाइजेशन है वो आपका पोस्ट गैजुएट इंस्टिटूट अफ मेडिकल एजूकिशन एंड रिसर्च पी जी आई एम ए यार चंडिगर है पोस्ट नेम आपकी ग्रूप ए बी एन सी पोस्ट है टाई जो नमबर है वो आपके पी जी आई स्लेश आर सी स्लेश जी जी रो पैति स्लेश दो हजार तेई स्लेश सोलह सो चेतर है नमबर वेकेंसी आपकी 206 पोस्ट है जॉब लोकेशन आपकी चंडिगर रहने वाली है कोटेन डेट की हम बात करें तो इसमें जो आपकी जनक्रास की डेट है 1560 303 लाज़ डेट आपकी तेरह साथ 2330 से एक्जर्म डेट आना आपका बाकी है यंप कोई विस नहीं है पेइमेंट मोड आप का उनलाइन है जहने वाला आप किसमे POST NAME, NUMBER और POST आपके AGE一個 लिमिट है उसकोषस अप कैपनी के इसमें डेल में देख सकते हैं डेलिपा और कितनी आपके इसमें कौन सी POST हैं, किस नाम से हैं और इसकी AGE LIMIT क्यार है P, G, I, M, E, R, चन डिगर रिकमेंद हो जाते ही इस eligibility के बारे में आप यहां detail में देख सकते हैं कि किस post के लिए आपके कौन कौन सी जो eligibility बताई हुई है वो आप यहां पर detail में देख सकते हैं जैसे कि assistant, lab, transformation officer के आप यहां देख सकते हैं ट्यूटर, technician के आप यहां पर देख सकते हैं research assistant के आप यहां देख सकते हैं कि B.T.E.C. और इस से लिटरेट आपकी फिल्ड है storekeeper के आप यहां देख सकते हैं उसके बार junior technician lab के आप देख सकते हैं technician OT के आप यहां देख सकते हैं B.Sc. medical technology manager आप यहां देख सकते हैं कि डिग्री इन रिकोगने यूनिसिटी की आपकी होनी चाहिए बॉलर मैं गेट सेकिंड में आपकी जो चर्टिफिकेट है और तीन यहर का आपके पास एक्सपिरेंस होना चाहिए टेक्निशन गेट फॉर्थ की आपकी जो टैंथ आपसे मांगी गई है विद आई टिए सेटिफिकेट उसके लोवर डिवीजन किलर के लडी सी में आपकी मैट्रिकलेशन और स्पीड जो टाइपिंग है वो आपकी बता हुए है CSR Assistant Gate 2nd में आपकी मैट्रिकलेशन साइंस में और इसके अलावा आपको जो और बता रखा है वो आप देख सकते हैं Technician Gate 4th की आपकी जो आपकी 10th है प्लस में ITI 5 यह आपको experience बता रखा है Massachusetts Barber Gate 2nd की आपकी मैट्रिकलेशन और से होनी चाहिए सेलेक्शन प्रोसेस 2023 के बारे में हम यह देख लेते हैं तो इसमें जो इंडिडेट है उनका computer-based आपका test होगा CBT आपका यहां लिया जाएगा computer-based CBT जो test होगा आपका English language computer में multi-choice type आपके objective type question आपके आएंगे each question का आपका one marks होगा और हर एक गलत का आपका जो नेकिब मार्किंग आपकी होने वाली है इसमें जो एक्जाम सिटी आपकी बटिंडा, बैंडलोर, चंडिगर, मोहाली, घहरादून, धहली, NCR, पाटी, हैदराबाद, इंदौर, जैपुर, कॉलकता, लखनाहू, आपका टेस्ट होगा उसमें आपकी जो ग्रूप A है उसमें आपकी 85 question आएंगे 85 मिंट के आएंगे और 85 इसके marks रहने वाले हैं और इसमें जो आपका इंटर्व्य होगा हो 15 माक्स होने वाला है टोटल आपके सो marks यसमें होने वाले हैं ग्रूप B में आपकी 100 कोशन होंगे टाइम डूरेशन आपका सोमेंट रहने वाला है मार्क्स आपके सो रहेंगे और टोटल आपके इस तरह सो मार्क्स के फिपर होगा जो भी कंडिरेट पी जी आई एम ए या चंडिगर नॉटिफिक्शन दो जाते ही इस फॉर्म को अपलाई करना चाहते हैं इसके अधिक जान करी के लिए आप इसकी ओफिशल वेबसाइट पर जाके जाओर सर्च कीजिए थैंक यू सो मच